हाई फ्रेंड्स फ्रेंड्स आई सपोर्ट लॉक्डाउं आप लोग भी लॉक्डाउं को सपोर्ट करो समझो यह कोविट नाइटीन जो वायरस है यह है क्या है? यह इतना बारी है कि हमारा जो बाल है वह 50 micron है और यह approximately 0.1 micron है बहुत ही छोटे साइस का है तो जब तक यह शरीर के बाहर है यह dust particle की तरह है जो निर्जीव होता है जैसे ही आप कहीं किसी के contact में आये और आपकी body में यह enter हो गया तो फिर mucosa से जब यह body में जाता है तो आपके cell का control ही अपने हाथ में ले लेता है तो उस सूरत में इसके multiplication rate बहुत fast होता है पर इसके फैलने का तरीका एक ही है अगर यह बाहर पड़ा रहेगा तो अपने हाँ मर जाएगा यह सिरफ तभी बढ़ सकता है अगर यह आपकी body में आ जाए और आपकी body के resource को use करके multiply करें तो आपके पास इससे बचने का सिरफ एक ही तरीका है और वो है एक दूसरे के contact में मत आईए social distancing को maintain करिए 6-7 feet के फांस लेगो लोग इसको मजाग समझ रहे हैं कोई जागे के cards खेल रहा है किसी ने अपनी party रखी है birthday party कोई सोच रहा है कि मैं अपने घर में छुपके party कर लेता हूँ गौर्मेंट को क्या पता चलेगा अरे गौर्मेंट को तो आपकी जान की जिनता है गौर्मेंट ने में सारी resource लगा दिये सारी trains बंदोगी गौर्मेंट की सारी income बंदो चुकी है और गौर्मेंट सारा fund आप पे खर्च कर रहे है सारे मंदिर, सारे गुर्दवारे सारे cricket stars, सारे film stars वो आगे आगे national calamity को समझ के उसमें funding कर रहे हैं सहयोग कर रहे हैं इस समय में आप अगर देश के लिए कुछ कर सकते हैं पहली चीज़ यह है कि अपने घर में रहे है अपनी सेहत का ख्याल रखिये एक burden मत बनिये गौर्मेंट पे गौर्मेंट पे अल्रेड़ी एक बहुत बड़ा खर्चा पड़ गया है आप एक burden एड मत करो और कम से नहीं अपनी चिंता नहीं करनी तो volunteer करो, आगे आओ, सेवा करो जिस आज में को खाना नहीं मिल रहा उसको खाना पहुंचाओ इसको राशन नहीं मिल रहा उसको राशन पहुंचाओ और Prime Minister Relief Fund में Chief Minister Relief Fund में जितना आप maximum contribute कर सकते हैं आपको ज़रूर करना चाहिए और अगर आप नहीं कर सकते हैं तो आप बिल्कुल मत करिए पर अगर आप कम करना चाहते हैं तो 50, 100, 500, 1000 जो भी आप minimum कर सकते हैं पर ज़रूर करिए ये एक-एक रुपया हम लोगों के ही काम आना है Thank you very much for watching